दोस्तों, बचपन से ही हम परमाणु बम के बारे में सुनते आए हैं और सुने भी क्यों नहीं। इतिहास में सिर्फ एक ही बार युद्ध में प्रयोग होने वाले परमाणु बम के जख्म आज तक इतिहास के सीने में है। परमाणु हथियार के खौफ का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि उन्नीस सौ पैंतालीस में हुए इकलौते परमाणु हमले ने छह सालों तक चले द्वितीय विश्व युद्ध को आनन फानन में ही खत्म कर दिया था, क्योंकि इसकी शक्ति के आगे जापान के साथ साथ खुद द्वितीय विश्व युद्ध ने भी हार मान ली थी। और ये भी परमाणु बम के खौफ का ही असर है कि उन्नीस सौ पैंतालीस के बाद कोई भी बड़ा युद्ध नहीं हुआ है, क्योंकि युद्ध से कितनी भयंकर हानि हो सकती है और युद्ध कितना अमानवीय हो सकता है, ये लोगों को परमाणु बम ने ही समझाया था। यही कारण है कि आज दुनिया का हर बड़ा देश किसी दूसरे बड़े देश पर हमला करने से पहले सौ बार सोचने पर मजबूर हो जाता है। लेकिन दोस्तों, ऐसा भी नहीं है कि अब फिर से दुनिया में कभी परमाणु बम का इस्तेमाल हो ही नहीं सकता। असल में इस पूरी दुनिया में जितने भी जीवों को प्रकृति ने बनाया है, उनमें से हम यानी मनुष्य सबसे हिंसक जीव है। हमें जो भी उपहार इस प्रकृति ने दिया है, उसी का इस्तेमाल हमने प्रकृति को नष्ट करने में किया है। और आप मेरा यकीन मानिए कि इस बात की संभावना बहुत ही ज़्यादा है कि आपके इसी जीवन काल में आपको एक परमाणु हमला देखने को मिले। तो दोस्तों, वैसे तो मैं भी आप लोगों की तरह ही हमेशा भगवान से ये अभिलाषा करता रहूंगा कि हमारी पृथ्वी को फिर से कभी परमाणु हमले का दंश ना झेलना पड़े। लेकिन दोस्तों, अगर ऐसा हुआ तो इस स्थिति में आपको क्या करना चाहिए, ये जान लेना भी आपके लिए बहुत जरूरी है। दोस्तों, परमाणु बम से बचाव के तरीके जानने से पहले मैं आपको संक्षेप में ये बताना चाहता हूं कि परमाणु बम है क्या और ये कैसे काम करता है। परमाणु बम बनाने में प्लूटोनियम और यूरेनियम जैसे रेडियोधर्मी तत्वों का इस्तेमाल किया जाता है। ये ऐसे तत्व होते हैं जो खुद की ऊर्जा पैदा करने में सक्षम हैं। एक मुट्ठी भर यूरेनियम से इतनी ऊर्जा पैदा की जा सकती है जितनी कि एक ट्रक कोयले से। विस्फोटक के तौर पर इस्तेमाल करने से एक किलो वजनी परमाणु बम इतना ही घातक होता है जितना कि दस लाख किलो वजन का कोई साधारण बारूद वाला बम। दोस्तों, परमाणु बम के हमले से बचने के लिए जो सबसे पहला कदम आपको उठाना चाहिए वो ये है कि अगर हमारे देश के साथ किसी दूसरे देश का युद्ध छिड़ जाए और हालात सुधरने की बजाय दिन ब दिन खराब होते जाएं और आपको ऐसा लगे कि कोई देश हमारे देश पर परमाणु हमला कर सकता है या करने की धमकी दे रहा है, तो सबसे पहले तो अगर आप घनी आबादी वाले क्षेत्र मसलन दिल्ली और मुंबई जैसे बड़े शहरों में रहते हैं तो तुरंत इन शहरों को छोड़कर आप अपने किसी ऐसे दोस्त या रिश्तेदार के घर जा सकते हैं जो छोटे शहरों या गांव में रहते हों, क्योंकि इतना तो तय है कि जब भी कभी परमाणु हमला होगा तो किसी बड़े शहर पर ही होगा, क्योंकि दुश्मन देश ये चाहेगा कि वो हमारे देश का ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान कर सके।
ऐसे किसी शहर पर जहां कोई ऐतिहासिक इमारत वगैरह है, जैसे कि आगरा जैसे शहर पर भी परमाणु हमला होने के आसार ज़्यादा होंगे। तो सबसे पहले तो आपको यही कोशिश करनी चाहिए कि आप ऐसे किसी भी शहर से दूर चले जाएं। दुनिया के कई बड़े देश आजकल अपने बड़े शहरों में ऐसे शेल्टर बना रहे हैं जिन पर परमाणु बम बेअसर साबित होंगे। इन शेल्टरों में वहां के निवासी परमाणु हमले की दशा में शरण लेकर अपनी जान बचा सकते हैं। लेकिन भारत में ऐसे शेल्टर सिर्फ आर्मी के लिए हैं, जहां पर युद्ध के दौरान सिर्फ देश के बड़े वी I P नेताओं को ही शरण मिलेगी। किसी आम इंसान को वहां फटकने भी नहीं दिया जाएगा। ऐसे में अगर आपके शहर में अंडरग्राउंड मेट्रो स्टेशन है तो परमाणु हमले के दौरान वे आपके लिए जीवनदायी साबित हो सकते हैं, क्योंकि ये स्टेशन काफी गहरे और मजबूत बने हुए हैं और इन पर परमाणु बम बेअसर साबित होंगे। दोस्तों, अगर परमाणु बम आपकी लोकेशन के पाँच किलोमीटर के अंदर अंदर गिराया गया है तो आप फौरन ईश्वर को याद कर लें और अपने द्वारा किए गए सभी पापों की क्षमा मांग लें, क्योंकि अगले तीन सेकंडों के अंदर अंदर ही आपका अस्तित्व भाप बनकर उड़ जाएगा। अगर परमाणु हमले से आपकी लोकेशन पाँच किलोमीटर से ज़्यादा है तो आप बच सकते हैं। धमाका सुनाई देने के बाद अगर आपके पास कोई बेसमेंट हो तो जितनी जल्दी हो उस बेसमेंट में शरण लें। बेहतर होगा कि आप सीढ़ियों पर से उतरे नहीं बल्कि सीधी छलांग लगा दें, क्योंकि बेसमेंट में पहुंचने के लिए आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से दस सेकंड्स का ही समय होगा। बेसमेंट में पहुंचने पर आप जमीन पर उल्टा लेट जाएं, अपने दोनों हाथों को सिर पर रखते हुए कानों को ढक लें, क्योंकि जल्द ही आपको एक और जोरदार धमाका सुनाई देगा जो पहले वाले धमाके से सौ गुना ज्यादा ताकतवर होगा। इस धमाके से जमीन में भूकंप जैसी स्थिति या जोरदार कंपन पैदा होगा। ये धमाका इतना शक्तिशाली होगा कि सैकड़ों इमारतें धुआं बनकर उड़ जाएंगी। अगर आप किसी गहरे बेसमेंट में हैं तो हो सकता है कि आपका बेसमेंट भी तबाह हो जाए, लेकिन अगर खुशकिस्मती से दूसरा धमाका होने के बाद भी आप सही सलामत हैं तो अब आपका सामना होगा आसमान से बरसते मलबे यानी फॉल आउट और रेडिएशन से। ऐसे में आप तुरंत अपने कपड़े उतार दें। इसके बाद अगर आप जख्मी हैं तो फर्स्ट एड किट का उपयोग करें और सही सलामत हैं तो तुरंत स्नान करें ताकि फॉल आउट और रेडिएशन के बचे खुचे असर से खुद को यथाशीघ्र बचा सकें। अभी भी आप किसी भी सूरत में बाहर निकलने की भूल ना करें, क्योंकि बाहर हानिकारक रेडिएशन के साथ साथ तेज धमाके की वजह से बेहद विनाशकारी तूफान भी आ चुका होगा। आपको लगभग एक महीने तक इसी बेसमेंट में अपनी पनाहगाह बना के रखनी होगी। इस दौरान आप जितना भी हो सके कम से कम खाएं और कोशिश करें कि अपना ज्यादातर समय सोकर गुजारें। बाहर की दुनिया से संपर्क करने के लिए आप किसी रेडियो का सहारा लें और हिम्मत कभी भी ना हारें।
अगले कुछ दिनों में आप रेडिएशन का शिकार हो सकते हैं, जिसमें आपको बुखार, उल्टियां, दस्त या घुटन हो सकती है। अगर आपके पास पैरासीटामोल या कोई और दवाई है तो आप उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। परमाणु धमाके के ज्यादा से ज्यादा पांच से सात दिनों के अंदर मददकारी और फौजी दस्ते आपके इलाके में पहुंच जाएंगे। तब तक आप रेडियो पर खबर सुनते रहें और जब आपको पूर्ण विश्वास हो जाए कि आपके इलाके में मदद कार्य शुरू हो चुका है तो बाहर निकलकर नजदीकी मददकर्ता दस्ते से तुरंत संपर्क करें ताकि आपको परमाणु विस्फोट की चपेट में आए हुए इलाके से फौरन बाहर निकाला जा सके। यदि कोई भी मददकर्ता दल आप तक ना पहुंच सके तो कम से कम बीस दिन बाद ही आप बेसमेंट से बाहर निकले। अब तक विनाशकारी तूफान थम चुका होगा। बाहर निकलने के बाद आपको एहसास होगा कि लाखों में से सिर्फ आप ही जिंदा बचे हैं। अब आप जितना भी जल्दी हो सके उस इलाके को छोड़ दें और रेडिएशन खत्म होने के बाद ही उस इलाके में वापस आएं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। भगवान ना करे कि कभी हम में से किसी एक के साथ ऐसे हालात हों कि हमें इन उपायों की मदद लेनी पड़े। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अगर पसंद नहीं आया हो तो डिसलाइक भी करना ना भूलें। और जानकारी से भरे ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।